हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Pandey ji के क्लासेस में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं MP Gk मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों, ये हमारा वीडियो का फोर्थ पार्ट है। इसके पहले हमने तीन पार्ट और अपलोड कर दिए हैं, यदि आपने नहीं देखा तो उन वीडियो को आप देख लें। दोस्तों, हमारे चैनल पे आपको MP Gk का संपूर्ण सिलेबस कराया जा रहा है, चाहे वो MP पुलिस हो, MPSI हो, MP पटवारी हो या फिर MPPSC हो। यदि कहीं भी किसी भी एग्ज़ाम में आपको MP Gk के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे तो हमारे चैनल पे पूरा सिलेबस कराया जा रहा है, कहीं ना कहीं यहीं से प्रश्न बनेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा इन प्रश्नों के आने की संभावना है, खासकर MPPSC और MP पुलिस में। तो दोस्तों, हमारा MP पुलिस और MPPSC का स्पेशल बैच है जिसपे कि संपूर्ण सिलेबस कराया जा रहा है। तो आप इस चैनल पे अंत तक बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबा दें ताकि आपको हमारे अगले आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, आज का हमारा पहला प्रश्न शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला प्रश्न क्या है कि 2011 की जनगणना कौन सी जनगणना थी? तो दोस्तों, आप सभी को पता होगा आंसर कि 2011 की जनगणना कौन सी जनगणना थी। तो वर्ष 2011 की जनगणना मध्य प्रदेश की छठी एवं देश की पंद्रहवीं जनगणना थी। नेक्स्ट नेक्स्ट दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन है। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जनगणना संबंधी कार्य किसके द्वारा जारी किया जाता है? दोस्तों, आप सभी को इसका आंसर पता होगा कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा कि जनगणना संबंधी कार्य किसके द्वारा जारी किया जाता है। तो किसके द्वारा जारी किया जाता है दोस्तों? भारत सरकार द्वारा। जनगणना संबंधी कार्य किसके द्वारा जारी किया जाता है? भारत सरकार द्वारा। तो चलिए दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसके किसके तहत जनगणना कार्य किया जाता है? तो किसके तहत किया जाता है? तो हमारा आंसर है अधिनियम। क्वेश्चन का आंसर क्या है कि अधिनियम 1948 के तहत। नेक्स्ट दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन है। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कितने वर्ष, क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन है और ज़्यादा से ज़्यादा इन क्वेश्चंस की आने की संभावना, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना, और सेलेक्टेड क्वेश्चन है, तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा बिल्कुल। तो चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन कि कितने वर्ष के लोग साक्षर हैं जो साक्षरता दर में शामिल किए गए हैं।
कितने वर्ष के लोग साक्षर हैं जो साक्षरता दर में शामिल किए गए हैं दोस्तों? तो सात वर्ष या उससे अधिक। कितने? सात वर्ष या उससे अधिक लोग। नेक्स्ट दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन है। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? आप सभी को पता होगा, तो आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में भी कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, 11 जुलाई को, कब? 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सिरपुर तालाब इंदौर को पक्षी विहार की मंजूरी कब मिली? तो दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सिरपुर तालाब इंदौर को पक्षी विहार की मंजूरी कब मिली? चलिए दोस्तों हमारा आंसर देखते हैं। हमारा आंसर है 2012 में। नेक्स्ट दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश वन परियोजना को किससे सहायता प्राप्त है? क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों कि मध्य प्रदेश वन परियोजना को किससे सहायता प्राप्त है? तो दोस्तों किससे सहायता प्राप्त है? चलिए देखते हैं हमारा आंसर। हमारा आंसर है मध्य विश्व बैंक से सहायता प्राप्त है। किससे सहायता प्राप्त है दोस्तों? तो विश्व बैंक से। चलिए दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि मंदसौर अभिलेख किसके द्वारा निर्माण का उल्लेख है? क्वेश्चन क्या है कि मंदसौर अभिलेख किसके द्वारा निर्माण का उल्लेख है? तो किसके द्वारा निर्माण का उल्लेख है दोस्तों? चलिए हमारा आंसर देखते हैं। दसपुर सूर्य मंदिर के निर्माण का उल्लेख प्राप्त है। किसको? दसपुर सूर्य मंदिर के निर्माण का उल्लेख। दोस्तों हमारे जितने भी क्वेश्चन वन लाइनर और बहुत ही सेलेक्टेड और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, तो आप बिल्कुल वीडियो पे अंत तक बने रहें, आपको मज़ा आ जाएगा पढ़ के। एकदम बहुत ही अच्छे प्रश्न लाया हूँ मैं, एकदम सेलेक्टेड प्रश्न, तो आप बिल्कुल वीडियो पे अंत तक बने रहें, क्योंकि ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं यदि आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं तो एमपी से रिलेटेड, तो आपको क्वेश्चन बिल्कुल कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा, है ना। और चार से पाँच क्वेश्चन बिल्कुल हमारे वीडियो से ही आपको इसी वीडियो से मिलेंगे कहीं ना कहीं। यदि आप कोई भी एग्जाम एमपी से रिलेटेड देख रहे हैं तो उस पर MP Gk का हंड्रेड परसेंट चार से पाँच क्वेश्चन आता है, तो इनमें से जरूर है ना आपको हेल्प होगी। चलिए दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन देखते हैं कि उदयगिरी अभिलेख किसकी मूर्ति स्थापना का विवरण है? तो दोस्तों उदयगिरी अभिलेख किसकी मूर्ति स्थापना का विवरण है? चलिए दोस्तों हमारा आंसर देखते हैं। पार्श्वनाथ जैन मूर्ति स्थापना का विवरण। किसका? पार्श्वनाथ जैन मूर्ति स्थापना का विवरण है। नेक्स्ट दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन है कि कौन से अभ्यारण्य में काला हिरण पाया जाता है? दोस्तों देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अब मान लीजिए क्वेश्चन आ गया आपके सामने कि कौन से अभ्यारण्य में काला हिरण पाया जाता है। तो देखिए, चलिए देखते हैं हमारा आंसर क्या होगा। सतपुड़ा अभ्यारण्य। किसमें दोस्तों? सतपुड़ा अभ्यारण्य में काला हिरण पाया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन है कि प्रदेश का प्रथम जीवाश्म उद्यान स्थित है। तो प्रदेश का प्रथम जीवाश्म उद्यान कहाँ स्थित है दोस्तों? चलिए हमारा आंसर देखते हैं। हमारा आंसर क्या हो जाएगा? डिंडोरी। तो डिंडोरी में प्रदेश का प्रथम जीवाश्म उद्यान स्थित है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, किस प्रदेश को टाइगर स्टेट कहा जाता है? दोस्तों आप सभी के मन में आंसर आ गया होगा कि इसका आंसर क्या होगा कि किस प्रदेश को टाइगर स्टेट कहा जाता है। तो किस प्रदेश को कहा जाता है? मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। तो दोस्तों मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? चलिए हमारा आंसर देखते हैं। हमारा आंसर है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, जिसका क्षेत्रफल है 940 वर्ग किलोमीटर। दोस्तों क्वेश्चन आ जाता है कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, है ना। एक क्वेश्चन और बन जाएगा कि इसका क्षेत्रफल कितना है। तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान और इसका क्षेत्रफल है 940 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है व इसका क्षेत्रफल कितना है। देखिए दोस्तों अभी सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान था, अब आ गया सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान, इसका क्षेत्रफल कितना है। तो देखिए दोस्तों देखते हैं मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा, जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान, जिसका क्षेत्रफल 0.27 वर्ग किलोमीटर है। चलिए दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों आपको आंसर पता होगा कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है दोस्तों बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान? सोचिए आप अपने मन में कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है। तो आंसर हो जाएगा सफेद शेरों के लिए। किसके लिए? सफेद शेरों के लिए बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है। चलिए दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में व्हाइट टाइगर सफारी का निर्माण किया गया है? दोस्तों मध्य प्रदेश के किस जिले में व्हाइट टाइगर सफारी का निर्माण किया गया है? तो दोस्तों किस जिले में किया गया है? चलिए हमारा आंसर देखते हैं। हमारा आंसर होगा रीवा जिले के मुकुंदपुर। दोस्तों रीवा जिले के मुकुंदपुर में व्हाइट टाइगर सफारी का निर्माण किया गया है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन देखते हैं।
दूधराज अभ्यारण्य है। दूधराज अभ्यारण्य कहाँ है दोस्तों? ये जो दूधराज है इससे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जो अब क्वेश्चन आ जाएगा आपके पास कि मध्य प्रदेश का राष्ट्र राजकीय पक्षी, तो मैं बता ही दिया हूँ कि राजकीय पक्षी दूधराज है। तो अभी ये आ गया क्वेश्चन कि दूधराज अभ्यारण्य कौन सा है। उस दिन मैंने आपको क्लियर करवाया था कि दूधराज जो मध्य प्रदेश का एमपी का राजकीय पक्षी है दूधराज है। अभी इस पे आ गया दूधराज अभ्यारण्य है कहाँ है, तो दूधराज अभ्यारण्य सरदारपुर अभ्यारण्य में है। नेक्स्ट दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राष्ट्रीय उद्यान में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? आप अपना आंसर कर सकते हैं कि राष्ट्रीय उद्यान में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है। तो दोस्तों कौन सा स्थान है राष्ट्रीय उद्यान में मध्य प्रदेश का? प्रथम। राष्ट्रीय उद्यान में दोस्तों मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट कि सर्वाधिक अभ्यारण्य स्थित है। सर्वाधिक अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो सर्वाधिक अभ्यारण्य जो है अंडमान निकोबार में स्थित है। अब अंडमान निकोबार जो है वो एक द्वीप समूह है। अंडमान निकोबार में सबसे ज़्यादा अभ्यारण्य स्थित हैं। ये दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान इंदिरा गांधी प्रदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मध्य प्रदेश का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान इंदिरा गांधी प्रदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है? तो कौन सा उद्यान जाना जाता है दोस्तों? पेंच राष्ट्रीय उद्यान जाना जाता है। दोस्तों ये थे हमारे मोस्ट इम्पोर्टेंट MP Gk Madhya Pradesh सामान्य ज्ञान के प्रश्न। तो चलिए दोस्तों जल्द ही मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के साथ। तब तक आप हमारे वीडियो में बने रहें। धन्यवाद।